हम लोग पून्ता इस बात के समर्थन में है कि बिहार को विशेश राज का दर्जा मिलना चाहिए बिहार का विकास मुख्यमंद्री जी की नीतियों से नहीं होगा विशेश राज का दर्जा जब तक नहीं मिलता है और उस दर्जे में भी साध में जब तक सेंटर की मॉनिटरिंग नहीं होगी तब तक बिहार का विकास नहीं होसा काशी विश्वनात का जिस तरीके से विकास किया गया क्या बिहार में किसी ऐसे मंदर का विकास किया गया तो जब ये बनारश जाएंगे मुझे बताए ना बिहार का कौन सा मॉडल लेकर जाएंगे क्या जाकर बताएंगे बनारश के लोगों को कि भाईया हम उसी प्रदेश से आए हैं जहां पर आए दिन हत्याएं होती है जब पहली बार हमारे प्रदान मंतरी गुजराथ से जब देश के प्रदान मंतरी बनने की दावे दारी लेकर आए थे तो वह एक उडन मॉडल लेकर आए थे मेरे मुझे मंतरी बताएं उनके पास क्या मॉडल है सिर्फ वहाँ पर जाकर उनके सामने अपनी बेस्ती कराना ये उचित नहीं है ना कॉंग्रिस के नेताओं को इन बातों का जवाब देना जरूरी है ये लोग जो बात बात पे विक्टिम कार्ड खेलते हैं कि हमी लोग के साथ ऐसा हमी लोग के साथ ऐसा भई इसलिए क्योंकि ये तस्हीरे सामने आ रही है भई अच्छी बात है भई मांग करें और बताएं कि 19 सालों में मुख्य मंत्री नितीश कुमार जी की नितियों में क्या-क्या कमिया रही अपनी विफलताओं का ब्योरा वो केंद्र सरकार के समक्ष रखे और ये ब्योरा रखते हुए वो इस बात की मांग करें कि बिहार को विशेश राज का दरजा मिलना चाहिए भई देखे हम लोग पून का इस बात के समर्थन में है कि बिहार को विशेश राज का दरजा मिलना चाहिए पर जब हम या मुख्यमंद्री नितीश कुमार जी विशेश राज के दरजे की मांग करते हैं तो उनको इस बात को भी स्विकार्दा होगा कि 19 साल में मुख्यमंद्री नितीश कुमार जी की नीतियां बिहार की अर्थ वेवस्ता को, बिहार के इंफ्रास्ट्रक्चर को बिहार में per capita income को बढ़ाने में नाकाम रही हैं यही कारण है कि बिहार में आज भी अजादी के 75 साल के बाद भी बिहार को एक विशेश राज के दरजे की मांग करने की जरूरत पढ़ रही है और हकीकत है बिहार का विकास मुख्यमंत्री जी की नीतियों से नहीं होगा विशेश राज का दरजा जब तक नहीं मिलता है और उस दरजे में भी साद में जब तक सेंटर की मॉनिटरिंग नहीं होगी तब तक बिहार का विकास नहीं होगा बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पे केंद्र सरकार की योजनाओं की आई हुई राशी तक ब्रश्टाचार की देन चड़ जाती है विभिन केंद्र सरकार की योजनाओं में जो राशी केंद्र सरकार बिहार को भिजवाती है वो तक ब्रष्टाचार की देन चड़ जाती है तो ऐसे में जब विशेश राश के दरजे की बात की जाती है तो इस बात को भी सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि केंद्र सरकार की मौनिटरिंग के माध्यम से ही इस विशेश राज के दर्जे की राशी या जितनी इसमें सहुलियते हैं सुविधाएं हैं उसका इस्तमाल या पूर्ण रूपें उसका इस्तमाल तभी हो पाएगा जब साथ में केंद सरकार इसकी मौनिटरिंग भी करेगी बिहार में उनको कोई सुनता नहीं है बनारा जाएंगे रेली करने भाई जो मुख्य मंत्री बिहार की जनता को जिनों जिनों बिहार की जनता ने जिनको अस्विकार कर दिया हो वो सोचते हैं कि दूसरे राज्य की जनता उनको सुनना चाहेगी और अगर वो बनारा जाएंगे मुझे बताएंगे न क्या लेकर जाएंगे वो बनारस पुर्वांचल में ही भिहार और बनारस कोई बहुत दूर-दूर तो है नहीं क्या बनारस के लोग नहीं जानते कि मुख्यमंद्री निटीश कुमार जी ने बिहार में क्या किया है हकीकत है आप जाकर देख लीजे बनारस को अभी कुछ दिन पहले अभी हम गए वे थे बनारस में पार्टी का भी एक कारेक्रम था और वहाँ पर हम मंदर हम दर्शन के लिए भी गए थे काशी विश्वनात आप बनारस को जाकर देख लीजे प्रधान मंतरी की लोकसभा है सिर्फ इस नाते ही नहीं पर जिस तरीके से उस शेद्र का विकास हुआ है वहाँ के आप मंदर को ही देख लिजाए मुझे एक उधारन के तोर पर बिहार का कोई एक ऐसा मंदर बता दे काशी विश्वनात का जिस तरीके से विकास किया गया क्या बिहार में किसी ऐसे बेडिकास किया गया और मैंसी वास्ता से जोड़के इसको नहीं बोल रहा रिविन्यू जेनरेशन भी होता है वही इससे बिहार की अर्थ वेवस्ता इससे बहतर होती है तो जब यह बनारस जाएंगे मुझे बताए ना बिहार का कौन सा मॉडल लेकर जाएंगे क्या जाकर बताएंगे बनारस के लोगों को कि भाया हम उसी प्रदेश से आए हैं जहां पर आई दिन हत्याय होती है यहां हम उस प्रदेश से आएं हैं कि लोग दूसरे राज्यों में जाने के लिए मजबूर हैं सिक्षा के लिए रोजगार के लिए यहां उस प्रदेश से आए हैं जहां पे शराब बंदी तो है पर खुले आं वहां पे शराब जाती है और इनी सीमावरती इलाकों से शराब वहां पे जाती है क्या बताएंगे के मुख्य मंत्री वहां पर जाकर देखे प्रधान मंत्री के सामने जाकर उनको सिर्फ चुनवती देना उसके पीछे आपके पास शब्द भी तो होने चाहिए आपके पास भी तो धारन होने चाहिए जब पहली बार हमारे प्रधान मंत्री गुजरात से जब देश के प्रधा कराना यह उच्छित नहीं ना भाउधा को बहुत विकास की बाते करते हैं इमानदारी की बाते करते हैं हाथ कंगन को आर्सी कर आई तो सामने-सामने की बात है ना इसको जुडलाया नहीं झा सकता यह लोग जो बोलते है कि इनलों के पास तो कोई काम ही नहीं है विपक्ष के नेताओं के घरों पर छापे मानना, ED की रेर देना CBI के छापे करवाना बट भाई जहां पर छापे हो रहे हैं वहां पर इस तरीके की तस्वीरे भी तो सामने आ रही हैं जहां पर अलमारिया नगदी से भरी पड़ी हैं जिसको संभवता गिनने में दिनों लग गए हैं अभी तक भी इसकी काउंटिंग चली रही है आखरी जानकारी जो मिली थी 290 करोड के आसपास की नगदी बरामत हुई थी और अभी भी कई बैक्स बाकी हैं बताएं कॉंग्रेस के नेता की भई ये तस्वीरों को क्या वो जुटला सकते हैं जवाब कॉंग्रेस के नेताओं को देना होगा और बिहार कॉंग्रेस को इस बात का भी जवाब देना होगा कि जब नए मुख्यमंत्री जो इनके तेलंगाना के बने हैं और वो बिहारीयों के DNA पे सवाल उठाते हैं इन तमाम बातों का जवाब दे ना बिहार Congress क्या वो इनको स्विकार करती है राहूल जी जब भारत जोड़ो यात्रा पर निकलते और संभवता चर्चा हो रही है कि दूसरा चर्ण होगा दूसरा चर्ण East to West या West to East होगा संभवता इस बार वो बिहार भी आएंगे तो जब वो बिहार अगर वो आएंगे तो क्या वो इस बात से सहमत है कि जब तेलंगाना के DNA को बिहार के DNA से बहतर तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री जो की Congress के हैं जब वो इन बातों को कहते हैं हकी कॉंग्रेस की फजियत से विसी बात से होती है और कॉंग्रेस जनता के बीच अपना विश्वास नहीं बना पाती इनी कार्णों की वजह से लाइव भी हाग यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें